नमस्कार, मैं हूं नंदनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. हर साल एक या दो चंद्र ग्रहण तो लगते ही हैं और इस साल 2021 का आखिरी चंद्र ग्रहण 19 नवंबर को लगने वाला है। वैसे तो ग्रहण के दौरान सभी जीव जंतु और मनुष्य पर इसका नकारात्मक असर भी पड़ता है। ऐसा कहा जाता है कि चंद्र ग्रहण के दौरान किसी भी तरह के मांगलिक कार्य नहीं होते हैं। साल 2021 का पहला चंद्र ग्रहण वैसे तो 26 मई को लगा था और अब 19 नवंबर को साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। हालांकि ये आंशिक रूप से ही लगेगा, जो भारत के कुछ हिस्से में, अमेरिका, उत्तरी यूरोप, पूर्वी एशिया, ऑस्ट्रेलिया और प्रशांत महासागर क्षेत्र में नजर आएगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक 19 नवंबर को 2021 का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। इससे पहले 26 मई को चंद्र ग्रहण लगा था, इसे भी भारत में नहीं देखा गया था। हिंदू पंचांग के अनुसार चंद्र ग्रहण विक्रम संवत 2078 के कार्तिक मास की पूर्णिमा को कार्तिका नक्षत्र पर लगेगा। यह ग्रहण ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट पर शुरू होकर शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। वैसे तो चंद्र ग्रहण तीन प्रकार के होते हैं, आइए जानते हैं इसके बारे में। पहला पूर्ण चंद्र ग्रहण, दूसरा आंशिक चंद्र ग्रहण, तीसरा उपछाया चंद्र ग्रहण। और 19 नवंबर को जो चंद्र ग्रहण लगने वाला है वो उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, जिसे पेनुमर्बल भी कहा जाता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक चंद्र ग्रहण एक महत्वपूर्ण घटना होती है। जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आती है तो चंद्रमा पूरी तरह या आंशिक रूप से ढक जाता है और सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक सीध में आते हैं, तो इसे चंद्र ग्रहण कहते हैं। वहीं शास्त्रों के मुताबिक जब ग्रहण पूर्ण रूप से लगता है तो इसका प्रभाव ज़्यादा होता है। जब पूर्ण चंद्र ग्रहण लगता है तब सूतक के नियमों का पालन करने की सलाह दी जाती है, लेकिन उपछाया ग्रहण होता है तो सूतक के नियमों का पालन करने की ज़रूरत नहीं होती है। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।